नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है भरगव, no intro, no time pass, direct काम की बात तो दोस्तो मुझे पता है आप अपने घर पे, office पे या दुकान पे CCTV केमरा लगाने का सोच रहे हैं लेकिन आप लगा नहीं पा रहे हैं क्योंकि लोग क्या करटे हैं जब लोगों को CCTV केमरा लगाना होता है तो बो दुकान पे जाते हैं और दुकान दर दाम बोलते हैं 15,000, 20,000, 50,000 ऐसा दुकांदर बोलते हैं और साथ ही बोलते हैं आपको अलग-अलग कैमेरा लेना पड़ेगा वायर्स लेना पड़ेगा, DVR लेना पड़ेगा, हर्डिस लेना पड़ेगा उसके बार SMPS, उसके बार एक मोनिटर भी लेना पड़ेगा और सब चीज़ों को मिला के estimate बोल देते हैं मिनिमाम 15,000 दों बोल ही देते हैं और साथ ही अगर आप उन चीज़ों को खरेट भी लेते हैं लेकिन आप खुद घर पे लगा नहीं सकते हैं आपको एक technician का help लेना पड़ेगा और technician जब आपके घर पे आएगा तब एक camera install करने में 500 रुपया दिमान करता है और साथ ही जितना wire आप खरेड़ेंगे वो लोग बोलेंगे wire कम हो गया और जब वायर ले ले जिए यह सब बोलके आपका जो budget है उससे भी जब आपका खर्चा हो जाता है और यही main reason है लोग अपने घर पे दुकान पे या office पे CCTV camera आसानी से नहीं लगाते है लेकिन आजकल जमाना एक डम बदल सुका है आजकल जो CCTV cameras है वो सब भी smart हो गये हैं और वो भी आते है single piece में आपको अलग से wire, DVR, monitor कुछ नहीं चाहिए सिर्फ आपको खरेदना पड़ेगा एक smart wifi camera और वो आता है एक single piece में आप उसको लाके घर पे लगा सकते हैं और उसके preview को अपने mobile पे देख सकते हैं कैमरा पे एक micro SD card डालना पड़ता है तो कैमरा पे ही video recording होता रहेगा और wirelessly आप अपने mobile पे देख सकते हैं mobile पे भी आप video recording कर सकते हैं और उसके अलावा अगर आप उस camera को internet के साथ connect कर देते हैं घर के wifi के साथ connect कर देते हैं नहीं तो mobile hotspot के साथ connect कर देते हैं तो आप चाहे camera जहां पे भी हो आप अपने smart phone पे उस camera के footage को live देख सकते हैं मानने जिए अपना camera लगाया है घर पे तो आप अपने office से भी अपने घर को देख सकते हैं या फिर camera लगाया है office पे दुकान पे तो उसके footage को आप अपने घर से देख सकते हैं तो इसलिए आज मैं आपके लिए लाया हूँ दो best wifi CCTV camera तो इन दोनों का difference क्या है तो यह हो गया outdoor outdoor मतलब यह waterproof है तो बाहर पे लगा लिजिए चाहे rain हो पानी गिड़े प्रोलेम नहीं है तो इसको आप बाहर पे लगा सकते हैं और यह है indoor camera इसको आप अंदर पे कहीं पे भी लगा सकते हैं सिलिंग पे लगा सकते हैं टेबल पे रख सकते हैं एकड़म आसान है दोनों single piece में आता है आप खुद लगा सकते हैं एकड़म इजी है मैं सब कुछ दिखा दूँगा इसका दाम है 1340 रूपीज जी हाँ 1340 रूपीज और एक micro SD card लगा लिजिए और कुछ खर्चा नहीं है बस उतना में ही आपका सिस्टी भी हो जाएगा और जो outdoor camera है उसका दाम है 2699 रूपीज outdoor camera का दाम थोड़ा सा ज्यादा ही होता है as compared to the indoor camera तो इतना भी ज्यादा नहीं है और कुछ जंज़त नहीं है सिर्फ इसको खरेदना है install करना है एक app आता है mobile पर download करना है बस तो चलिए इन डोनों का अभी unboxing करते हैं और दिखाता हुमें इसके अंदर क्या क्या है और जी हाँ इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि मैं इसके बारे में सब कुछ बताऊंगा इसके app के बारे में बताऊंगा इसके video sample के बारे में बताऊंगा इसका features के बारे में बताऊंगा इन सभी में night vision भी होता है इसमें audio recording भी होता है two-way talk है, motion detection है, बहुत कुछ है तो चलिए करते हैं unboxing तो ये दोनों हो गिया IIS smart wifi camera तो पहले किसको खोलते हैं पहले outdoor को ही खोलते हैं तो ये हो गया outdoor camera ये निकल सुका है camera उसके बाद box में और भी चीज है जैसे install करने के लिए ये वाला handle या lever दिया हुआ है उसके बाद ये screws बगड़ा दिया हुआ है आप खुट install कर सकते हैं और दो screw हो गया ये cap बगड़ा है इसका land cable है उसमें लगाने के लिए उसके बाद ये बाद हो गया power adapter सब को साथ में ही मिलेगा तो outdoor camera के box में ये सब निकला तो इस camera का ये दो हो गया Wi-Fi antenna क्योंकि ये Wi-Fi camera है इसमें आपको दो antenna मिलेंगे इसको आप ऐसे भी रख सकते हैं ये देखिए ऐसे भी हो सकता है और सामने ये बाद हो गया इसका lens इससे ये full HD video record करता है उसके बाद यहाँ पे IR lights है infrared lights जिससे night vision recording करता है और इसमें color night vision होता है ये इसका एक खासियत है normally CCTV cameras color में record नहीं करता है लेकिन ये करता है क्योंकि इसमें LED lights भी है जिससे ये रोशनी पेड़ा करता है और रात में color footage record करता है इसमें mic भी है, speaker भी है तो ये बला हो गया mic, ये बला हो गया speaker और इसके अंदर micro SD card लगाना पड़ेगा यहाँ पे screws है, उसको खोल लीजिएगा और उसके बाद इसके अंदर एक micro SD card लगा लीजिएगा आप लगा सकते हैं 32GB, 64GB, 128GB का micro SD card यहाँ पे लगा सकते हैं और video recording उसी में होता रहेगा उसके बाद यहाँ पे दो screws है आप देख सकते हैं तो यहाँ पे ये जो handle है इसको ऐसे लगाना पड़ेगा यह बाला cable है यह बाला हो गया power लेने के लिए यहाँ पे यह जो adapter है इसका जो यह बाला point है यहाँ पे चला जाएगा अगर आपके ख़र पे wifi नहीं है तो यह LAN port है यहाँ पे LAN cable लगा सकते हैं और यह बाला हो गया एक button है reset का button है यह तो अभी क्या करेंगे तो अभी इसमें जो handle है उसको लगाएंगे तो उसके लिए दो screw भी दिया हुआ था तो इनके मड़त से इसको यहाँ पे लगा लेंगे आप खुद लगा सकते हैं कोई टेक्निक सेन का ज़रुरत नहीं है तो यह रेखिए हो गया है तो आपने देख लिया तो अभी चलिए अन्बोक्सिंग करते हैं इंडोर केमेरा का तो इसके अंदर यह वाला हो गया इंडोर केमेरा तो यह देखिए सिंगल पीस में आता है इंडोर केमेरा है इसके बाद इसका यह power adapter यह USB केबल यह mounting plate और इसका screws यह mobile adapter जैसा ही है साथ में यह USB केबल है इसको यहाँ पर लगाना है उसके बाद यह दूसरा है जो हिस्सा है इसको आपको लगाना परेगा केमेरा के पीछे तो लगा दिया है मैंने अभी इसके अंदर भी memory card डालना परेगा यह वाला हो गया memory card का slot यहाँ पर भी आप 32GB, 64GB, 128GB का memory card डाल सकते हैं इसमें जो microSD card डालेंगे उसी में ही video recording होता रहेगा तो इस camera के सामने यह वाला हो गया इसका lens जिससे यह full HD video recording करता है उसके बाद यहाँ पर IR lights है इस black glass के पीछे IR lights है, infrared lights, night vision के लिए मतलब जितना भी अंहेरा हो यह साफ साफ recording करता है लेकिन इसमें color night vision नहीं होता है black and white night vision होता है और इसमें भी speaker है, mic है, 2A audio है और पीछे यह वाला हो गया reset का button और इस camera का खासियत है pen and tilt यह देखिए, आप mobile phone से इसको उपर नीचे से कर सकते हैं दाएं, बाएं ऐसे कर सकते हैं अमेरिका से इंडिया पे भी आप control कर सकते हैं camera को left, right घुमा सकते हैं आप down कर सकते हैं तो यह हो गया indoor camera तो आभी जान लिजिए इनको कैसे install करना है उसके लिए indoor camera के नीचे mounting plate को यहाँ पर लगाना पड़ेगा mounting plate को आप ceiling पर लगा सकते हैं उसके बाद camera को ऐसे उल्टा लगा सकते हैं लेकिन यह actually बना है table पर रखने के लिए table पर ऐसे रख दीजिए और हो गया लेकिन outdoor camera को वाल पर लगाने के लिए यहाँ पर देखिए 4 holes है और साथ में screws भी दिया हुआ है इसके हिसाब से आपको डिबार पर यहाँ पर 4 holes करना पड़ेंगे उसके लिए आप एक grill machine का यूज़ कर सकते हैं ऐसा वाला यह Khadiza company का grill machine है इसका भी मैंने review किया था यह बहुती अच्छा grill machine है इसका भी link आपको description में मिल जाएगा इसका डाम 1100 जैसा कुछ है तो उसके बाद यहाँ पर 4 holes हो गया उसके बाद यहाँ पर यह रिखिए जो green green जो प्लास्टिक का है इसको इसके अंदर डालना पड़ेगा हर्थोरे से ठोक के उसके बाद आप इसको एसा लगा लीजिएगा और जो sprues है उससे इसको टाइट करेजिएगा जब केमरा इंस्टोल हो जाएगा तब उसको आप अपने reimburseから सकते है इसको इसे नीचे इदे बाद पर इसे आप घुंपा के इसको टाइट करेजिएगा तो इसे इसको इसको इंस्टोल किया जाता है लेकिन जो indoor camera है इसके लिए कुछ जरूरत नहीं है सिर्फ इसको table पर रख दीजिए कहीं पर भी रख दीजिए और हो गया तो चलिए अभी इनके app को download करते हैं और app में इन दोनों camera को add करते हैं और जो app है दोनों का सेम है V380 pro तो एक app से ही एक mobile phone से ही आप दोनों camera को देख सकते हैं तो चलिए अभी इस app को open करते हैं इस app को install करने के बाद यहाँ पर आपको एक account बनाना पड़ेगा जो मैंने अल्री बना के रखा है और login करने के बाद यह वाला screen आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कई सारे cameras add करके रखे हैं जो मेरे native place में है जो यहाँ से 3000 km डूर है फिर भी मैं यहीं से उन cameras को control कर सकता हूँ तो अभी इन डोनो cameras को add करने के लिए यहाँ पर एक plus icon है तो उस plus icon पर click करना पड़ेगा उसके बाद add camera पर click करना पड़ेगा तो यहाँ पर टीन option आया है wifi smart camera, 4G camera और kit तो आपको click करना पड़ेगा wifi smart camera पर उसके बाद आपको click करना है app hotspot connection पर तो यहाँ पर GPS को on करने के लिए बोला है आप location GPS को on कर लिजेगा अभी घर का जो आपका wifi है नहीं तो आपका mobile hotspot का जो wifi है नहीं तो wifi dumbbell का जो password है वो आपको यहाँ पर enter करना लेकिन उससे पहले इन डोनों camera's पर पावर तो देना ही पड़ेगा तो चलिए इनमें power दे लेते हैं तो चलिए सबसे पहले इस camera पर पावर देते हैं तो अभी camera पर पावर आ चुका है उसके बाद अभी यह camera panel tilt होगा घुमेगा और इसमें से कुछ आवाज आएंगे voice comments आ और भी voice comments आ रहे हैं तो अभी यह setup करने के लिए ready है एक बात का ध्यान अरखिए जब camera को आप app के साथ connect कर रहे हैं तब अगर ऐसा आवाज नहीं आता है तो camera's को reset करना पड़ेगा तो पीछे पर यह बटन है इसको 5 सेकेंड तक दबाने से यह reset हो जाता है और इस camera का भी reset क बटन wires में दिया हुआ है तो अभी फिर से mobile app पे जाना पड़ेगा तो mobile app में मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ कौन सा steps थे तो सबसे पहले plus icon उसके बाद यहाँ पे add camera उसके बाद wifi smart camera app hotspot connection उसके बाद घर के wifi का जो password है बो देना पड़ेगा मैंने दे दिया है उसके ब हो गया मैरा wifi का settings mobile पे तो यहाँ पर सो कर रहा है camera का name MB58 जो इसका serial ID है नीचे दिखा होता है सेम है वही है तो यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा तो यह automatically connect हो जाएगा तो देखिए connect हो गया है मतलब इसका wifi से यह mobile अभी connect हो गया है अभी वापस जाना पड़ेगा app में तो अभी थोड़े देर के बाद ही setup complete हो जाएगा तो देखिए wifi connected बोला है complete हो गया है तो अभी इस camera का एक नाम देना है तो मैं दे रहा हूँ home उसके बाद करेंगे finish तो यहाँ पर अभी यह camera सो कर रहा है तो यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा तो अभी बोला है एक password set करने के लिए क्योंकि अगर आप password set नहीं करेंगे तो इसका footage को आपके परोशी भी देख लेंगे तो यहाँ पर मैंने मेरा खुट का password दे दिया है और अभी क्लिक करेंगे confirm पे अभी यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस camera का preview दिख जाएगा तो देखिए अभी camera का preview आ गया है तो यह camera का preview आ चुका है तो अभी दोनों camera same wifi से connect हो चुका है और दोनों ही camera online है तो इसलिए दोनों ही camera के footage को मैं एक app से ही देख सकता हूँ तो चलिए इस camera को on करते हैं अभी तो अभी यह जो preview है इस camera का है तो अभी अगर डूसरा camera का preview देखना है तो इस app में एक feature है आप जितना भी camera same wifi से connect हैगा आप यहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए अभी इस app के features के बारे में जान लेते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे कुछ icons मिलेंगे जैसे कि यह वला हो गया speaker का icon इसको अगर आप on कर देंगे तो camera का आवाज आपको mobile पर सुनाई देगा मतलब camera के साम चोड को dart के भगा भी सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर click करना पड़ेगा यह हो गया speak का icon इसको click करके आप जो भी बात करेंगे वो camera पर आ जाएगा तो इससे आप चोड को dart के भगा भी सकते हैं और घर के लोगों के साथ बात भी कर सकते हैं इसको two way audio बोला जाता है उसके बाद यवाला हो गया recording का option इसको दबाने से आपका mobile बन जाएगा एक DVR और वारलेसली camera का जो footage है आपके mobile पे store होगा उसके बाद replay का icon है replay में click करके आप जो भी recording हो गया है आप देख सकते हैं memory card को आपको निकलने का ज़रुरत नहीं पड़ेगा आप इसी से देख सक इसके बाद ये बाद ये बाला हो गया pen and tilt का option जो की ये camera घुम सकता है उसको आप यहां से control कर सकते हैं अभी देखिएगा मैं इसको control करूंगा देखिए camera घुम रहा है उपर नीचे कर सकते हैं आप दाए बाए कर सकते हैं तो mobile app से आप इसको इसको बताया नहीं यहां पे quality change करने का option है फिलहाल SD select है इसको click करके आप HD कर सकते हैं तो अभी जो recording होगा HD पे होगा और यह वाला full screen का तो आप इसको full screen भी कर सकते हैं full screen mode पे भी आपको सब कुस option मिल जाएंगे video recording का mic का सब कुस यहां पे मिल जाएगा तो अभी इस camera के settings पे चलते हैं तो settings पे आपको इ से आपको settings मिल जाएगा तो यह बला हो गया इसका settings जैसे कि general settings, network settings, network settings से आप इसका app hotspot mode को on कर सकते हैं तो उससे क्या होता है आपको internet का ज़रुद नहीं परेगा इस camera से जो wifi निकलेगा उसी को आप mobile पे connect करके preview देख सकते हैं without internet लेकिन आप उस समय 50 मितर या 100 मितर से दूर नहीं जा सकते हैं इसके wifi के range पे ही आपको रहना परेगा और इसके live preview को आप mobile phone पे देख सकते हैं यह तब काम आता है जब camera घर पे हो और आप भी घर पे हो तब आप इस app hotspot mode को use कर सकते हैं लेकिन अगर आप बहुत दूर से देखना चाते हैं तो wifi station mode को on करना परेगा उसक बजेगा देखिए एक बार सोचके देखिए अगर छोड घुसता है और छोड के सामने यह आवाज आएगा तो उसका हलट क्या होगा तो यह एक बहुत ही अच्छा feature है जो इन दोनों cameras पे available है तो यह इसका बहुत ही अच्छा feature है इससे siren निकलता है तो आपके घर पे, office प आपको इन दोनो cameras को कहीं पे लगा देना है और आपका काम हो गया तो यह जो दो cameras है यह बहुत ही अच्छा cameras है और इनका दाम भी बहुत ज़्यदा नहीं है तो अभी इनको खरी दिये और आपके घर पे, office पे या दुकान पे लगा लिजिए लेकिन उससे पहले रुकिए इनका जो video sample है बहुत देखके जाईए तो अभी मैं आपको दिखने वाला हूँ इन दोनो cameras का video sample और वो भी दिन का और नाइट का तो चलिए तो अभी मैंने indoor camera को temporarily एसे ही लगाया है यहाँ पर तो यह देखिए यह हो गया mounting plate इसको मैंने screw डलके यहाँ पर इस प्लायूट पर लगया है उसके बाद इस camera को यहाँ पर एसे लगा के घुमाना है तो यह यहाँ पर लग जाता है सिलिंग पर भी आप इसको एसे लगा सकते हैं लेकिन मैंने इसको तेम्पर लगाया है एक प्लायूट पर यूँकि मेरे घर पर अलड़े बहुत सारे camera लगे हुए है तो अभी देख लिजी इसका video sample कर दो यह थायव भी इसका प्रपड़ देख फ़िए जिंग हुए है प्लावर आपरण पर शेंग है अ आया है तो मैंने आउट्डूर केमेरा को भी टेंपरले प्लाइबोर्ट पे लगया है आउट्डूर पे और अब देख लिजिए इस कैमेरा का वीडियो सेंपल तो में बडिए झाले आउट्स झाल झाल तो ये जो दो कैमराज इन डोनो कैमराज में कोई वारांटी नहीं आता है लेकिन आपको घबनाने का जरूष नहीं है यह सालों साल चलता है क्योंकि मैं ऐसा cameras पिछले तीन सार सालों से यूज़ कर रहा हूँ और अभी तक एक भी camera खड़ाब नहीं हुआ है लेकिन अगर आपको warranty चाहिए तो आपको एक camera पे 5000-6000 करशा करना पड़ेगा तो इसलिए अच्छा है 2699 देके ये ले लिजिए ये सालों साल चलेगा या फिर ये ले सकते हैं इसका दाम है 1340 रूपीज अनली तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज के products अच्छे लेगे होंगे अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को like और share कीजिएगा और इस तरह के products के reviews देखते हैंने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए तो जल्दी से मिलते हैं एक दुसरे useful product के साथ तब तक के लिए नमस्कार झाल